हेलो दोस्तों, आज हम आपसे शेयर करने जा रहे हैं नवरात्रि व्रत के लिए गुलाब जामुन जैसी दिखने वाली बहुत ही टेस्टी मिठाई। इस मिठाई की खासियत ये है कि इसमें बहुत झंझट नहीं है और ना ही इसमें बहुत ढेर सारे इंग्रेडिएंट्स चाहिए। ये बनाया गया है sabudana से। आपको यकीन नहीं हो रहा है ना? वैसे एक बार आप इस मिठाई को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये आपको बहुत पसंद आएगी। आपको अगर हमारी ये रसभरी मिठाई पसंद आए तो आप प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें और हमें कमेंट कर अपनी राय ज़रूर दें। हैप्पी नवरात्रि दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Nikki's Cooking Corner में। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इस मिठाई को बनाने के लिए सबसे पहले पैन गरम करें और उसमें एक कप sabudana डाल दें। sabudana को न धोना है और ना ही भिगोना है, इसे सिर्फ सूखे कपड़े से एक बार पोंछ दिया जाए तो ये साफ़ हो जाता है। तो इसे इसी तरह से हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। फ्रेंड्स, आप इसे रोस्ट करते समय ध्यान रखें कि इसमें किसी तरह का घी या तेल ना यूज करें। इसे हमें सूखे ही रोस्ट करना है और इसे रोस्ट करने में बहुत ज़्यादा टाइमिंग नहीं लगता है, तो इसे सिर्फ दो मिनट तक रोस्ट करेंगे। sabudana को रोस्ट करते हुए दो मिनट हो गए हैं तो अब हम गैस फ्लेम बंद कर देते हैं और इसे ठंडा होने देते हैं। जब ये ठंडा हो जाए तब इसे मिक्सी जार में डाल देंगे। उसके बाद इसका फाइन पाउडर बना लेंगे। तो ये देखिए, अब इसका फाइन पाउडर तैयार है। तो अब हम एक बाउल लेते हैं और उसमें ये सारे sabudana पाउडर डाल देंगे और इसके साथ इसमें डालेंगे एक कप मिल्क पाउडर। ध्यान रखें कि आप जिस भी कप से sabudana माप रहे हों उसी कप से मिल्क पाउडर को भी माप लें। ये है दो पिंच मीठा सोडा। ध्यान रखें कि इसमें बेकिंग पाउडर ना डालें। तो अब इन तीनों चीज़ों को आपस में अच्छे से मिला लें। मिलाने के बाद इसमें दूध डालकर इसका एक अच्छा सा डो तैयार कर लें। फ्रेंड्स, इस मिठाई को बनाने के लिए सबसे ज़रूरी टिप्स ये है कि जब आप ये डो लगाकर तैयार करें तो इसमें दूध थोड़ा अधिक डालें, क्योंकि डो लगाने के बाद ये काफ़ी तेज़ी से ड्राई होने लगता है, इसलिए दूध इसमें थोड़ा सा अधिक पड़ेगा। इसलिए इसका डो लगाते समय इसका डो बिल्कुल गीला रखेंगे। तो इस डो को इस तरह से चारों ओर फैला दें और उसमें थोड़ा सा दूध डालकर फिर इसे कुछ देर के लिए साइड में रख देंगे। अब हम शुगर सिरप बनाकर तैयार कर लेते हैं। कोई कढ़ाई या पतीला लेंगे और उसमें सेम कप से एक कप चीनी डालें और उसी कप से इसमें डाल देंगे डेढ़ कप पानी। अब गैस फ्लेम ऑन कर दें और इसे पकने दें।
हमें इस चाशनी को तब तक पकाना है जब तक इसमें चीनी मेल्ट ना हो जाए। इससे हमें कोई तार वाली चाशनी नहीं बनानी है, क्योंकि जो मिठाई हम बना रहे हैं उसमें ये चाशनी पतली रहेगी तो ही वो मिठाई ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो आप देख सकते हैं कि चीनी अच्छे से मेल्ट हो गया है और इसमें कोई तार भी नहीं बना है। तो इसी स्टेज पर हम इसमें डाल देते हैं थोड़ी सी कुटी हुई इलायची पाउडर। इसे डालने के बाद अब हम गैस फ्लेम बंद कर देते हैं। तो अब इस चाशनी को साइड में रख देंगे और हम अपने डो को देख लेंगे जिसकी हमें मिठाई बनानी है। ये देखिए, हम आपको दिखा रहे हैं कि ये कितना हार्ड हो गया है। हमने आपसे कहा था ना कि ये काफ़ी जल्दी से ड्राई हो जाता है, तो इसलिए हम इसमें थोड़ा और दूध डालेंगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे। इस डो को बनाते समय इसमें दूध थोड़ा अधिक डालें, इसे अच्छे से मिलाते हुए इसका मुलायम डो तैयार करें, तब आप परफेक्ट मिठाई बनाकर तैयार करेंगे। तो अब धीरे धीरे करके सारा दूध हम इस डो में डाल दिए हैं और इसका काफ़ी मुलायम डो बनाकर तैयार कर लिए हैं। तो अब आप इसे अपने मनपसंद शेप दे सकते हैं। आप देख रहे हैं कि इस मिठाई को हम छोटे-छोटे से ओवल शेप में बना रहे हैं। अगर आप इसे चाहें तो गोल यानी राउंड शेप में भी छोटे-छोटे बॉल्स बनाकर तैयार कर सकते हैं। फ्रेंड्स, साबूदाने की आपने बहुत सारी रेसिपीज ट्राई की होंगी, पर एक बार आप इस मिठाई को ज़रूर ट्राई करें। बॉल्स बनाते समय अगर थोड़ा सा आपको ड्राई लगे तो हाथों में थोड़ा सा पानी लगाकर तब इसके बॉल्स बना लें। ये काफ़ी आसानी से बनकर तैयार हो जाएगा। तो अब हम कढ़ाई रख दिए हैं गर्म होने के लिए और उसमें डाल दिए हैं देसी घी। घी कितना गर्म है ये देखने के लिए हम एक छोटा सा बॉल्स इसमें डालकर चेक कर लेते हैं। बॉल्स के आसपास बुलबुले उठने लगे हैं तो इससे पता चल रहा है कि घी गर्म हो चुका है और बॉल्स भी अपने आप ऊपर आ चुका है, तो इसे हम निकाल देते हैं। तो चलिए अब हम सारी मिठाई को बारी-बारी से इसमें फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पर पाँच से छः पीस इसमें हम मिठाई डाल देंगे। ध्यान रखें कि जब मिठाई को हम कढ़ाई में फ्राई करने के लिए डालें तब गैस फ्लेम बिल्कुल लो हो। इसे डालने के बाद इस तरह से पलटे से जो घी है उसे उठाकर इसके ऊपरी वाले हिस्से पर थोड़ा-थोड़ा सा हम डाल देते हैं और जब कुछ देर हो जाए तब इसे पलटेंगे, इसे तुरंत ना पलटें। आप देख रहे हैं कि जब हम इसे पलट रहे हैं तो यह बिल्कुल हल्का सा नीचे चिपक रहा है। ये मिठाई साबूदाने की बन रही है इसलिए थोड़ा सा इसमें चिपकेगा, पर इससे बिल्कुल टेंशन ना लीजिएगा क्योंकि मिठाई तो आपकी बहुत अच्छी बनने वाली है। तो ये देखिए अब हम इसे पलट चुके हैं और इसका कलर भी थोड़ा-थोड़ा सा चेंज होने लगा है। तो अब इसी तरह से इसे इस तरह से गोल गोल घुमाते हुए दो से तीन मिनट तक लो फ्लेम पर ही तल लेंगे। तो ये सारी मिठाइयाँ फ्राई हो चुकी हैं तो इन्हें हम निकाल लेते हैं। अब हम एक टिप और आपको बनाकर दिखा रहे हैं कि आप इसे अच्छे से बना सकेंगे।
फ्रेंड्स, अगर आपको व्रत के लिए और भी ढेर सारी रेसिपी देखनी है, जैसे कि तिन्नी के चावल के पुलाव, मखाने का बर्फ़ी, आलू पीनट चाट, फ्रूट चाट, मखाना पाग और भी ढेर सारी रेसिपी देखनी है तो उसे आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं। तो ये देखिए, बातों ही बातों में ये हमारा सेकंड बैच भी बनकर तैयार हो गया है। तो अब हम इसे भी निकाल लेते हैं। तो अब गैस फ्लेम बंद कर देते हैं और सारे गुलाब जामुन बनकर तैयार हो गए। फ्रेंड्स, आपको एक छोटी सी बात यहाँ पे ध्यान रखनी है कि जब मिठाई को चाशनी में डालें तो वो ठंडी ना हो। तो अब हम गैस फ्लेम ऑन कर चाशनी को अच्छे से गर्म कर लिए हैं और उसमें मिठाई को डाल देंगे। डालने के बाद इसे दो मिनट तक ऐसे ही बॉयल कर लेंगे। बॉयल करने के बाद गैस फ्लेम बंद कर देंगे और इस मिठाई को ढककर आधे घंटे के लिए छोड़ देंगे, जिससे कि ये सारी मिठाई जूस को अच्छे से एब्जॉर्ब कर ले। वाह, आधे घंटे बंद करने के बाद इस मिठाई से बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। अब ये मिठाई काफ़ी जूसी बनकर तैयार हो गया है। तो अब हम यहीं पर कट करके चेक कर लेते हैं। तो अब हम यहीं पर इसे कट करके चेक कर लेते हैं कि इसके अंदर शुगर सिरप कितना आया है। तो आप देख सकते हैं कि ये काफ़ी हद तक शुगर सिरप को एब्जॉर्ब कर लिया है और ये अंदर से काफ़ी रसीली बनकर तैयार हो गया है। तो अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। हम उम्मीद करते हैं कि आपको ये मिठाई बहुत पसंद आई होगी। अगर पसंद आई होगी तो आप प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को सपोर्ट और अपना प्यार ज़रूर दें। और हमारी कोई भी वीडियो अगर आप देखते हैं तो अपनी राय देकर हमें ये ज़रूर बताएं कि उसमें आपको क्या अच्छा लगता है और क्या अच्छा नहीं लगता है, क्योंकि हम ये रेसिपी आप ही के लिए लाते हैं, इसलिए हमें अपना प्यार और सहयोग ज़रूर दें। तो मिलते हैं नए वीडियो में एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए take care and good bye.